हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग imitaz ahmad के bihar ek parichay का पार्ट 11 लेकर आए हैं, जिसमें हम लोग आज बिहार में होने वाले 1911 के सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन के बारे में जानेंगे। अगर अब तक आप लोगों ने हमारा channel bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, किस बिहारी नेता की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन अगस्त 1918 में बम्बई में हुआ? तो इसका सही उत्तर है सी सैयद हसन इमाम। आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। यह अधिवेशन मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट पर विचार विमर्श के लिए हुआ था। इसमें सैयद हसन इमाम के नेतृत्व में एक शिष्टमंडल इंग्लैंड भेजने का निर्णय भी लिया गया था। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। तो हमारा अगला प्रश्न है, रॉलेट एक्ट के विरोध में पटना में जबरदस्त हड़ताल हुई कब? तो इसका सही उत्तर है ए 6 अप्रैल 1918 को। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। तो हमारा अगला प्रश्न है, 6 अप्रैल 1919 को पटना में एक विशाल जुलूस का नेतृत्व किया, किसने किया? तो इसका सही उत्तर है ए सैयद हसन इमाम ने। यह जुलूस आगे चलकर शाम में किला मैदान पटना सिटी में एक सभा में परिणत हो गई, जिसकी अध्यक्षता हसन इमाम ने की थी। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। प्रांतीय कांग्रेस समिति एवं बिहार प्रांतीय संघ की संयुक्त बैठक उन 13 जुलाई 1919 को कहाँ हुई थी? तो इसका सही उत्तर है बी पटना में। आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। यह बैठक पंजाब में मार्शल लॉ और महात्मा गांधी की गिरफ्तारी पर क्षोभ प्र-, क्षोभ प्रकट करने के लिए हुई थी। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। बिहार में रॉलेट एक्ट के विरुद्ध आंदोलन आरंभ हुआ कब? तो इसका सही उत्तर है बी फरवरी 1919 में। यह आंदोलन 1919 में फरवरी के अंतिम दिनों में आरंभ हुई। अगला प्रश्न है, बिहार में खिलाफत आंदोलन प्रारंभ हुआ कब? तो इसका सही उत्तर है सी 1919 में। आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। खिलाफत आंदोलन का बहिष्कार में नेतृत्व ग्रहण किया था किसने? तो इसका सही उत्तर है बी मौलाना मजहरुल हक। अगला प्रश्न है, खिलाफत आंदोलन के क्रम में कौन महिला नेता सक्रिय रही? तो इसका सही उत्तर है ए बी अम्मा ने। आगे है, बिहार प्रांतीय सम्मेलन का 12वां अधिवेशन 28 एवं 29 अगस्त 1920 को हुआ, जिसमें असहयोग का समर्थन तथा प्रस्ताव स्वीकार किया गया। यह अधिवेशन कहाँ हुआ? तो इसका सही उत्तर है ए भागलपुर। इस अधिवेशन सॉरी इस अधिवेशन की अध्यक्षता श्री राजेंद्र प्रसाद ने किया था। सिर्फ गुजरात और बिहार के ही प्रांतीय सम्मेलन में कलकत्ता अधिवेशन के पूर्व ही असहयोग का समर्थन किया गया था। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। तो हमारा अगला प्रश्न है, बिहार में असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ था कब? तो इसका सही उत्तर है डी 1920। आइए अगले देखते हैं।
हिंदी साप्ताहिक देश का प्रकाशन प्रारंभ किया किसने? तो इसका सही उत्तर है डी राजेंद्र प्रसाद ने। इस साप्ताहिक का प्रकाशन सर्च लाइट प्रेस पटना से 1920 में प्रारंभ हुआ, जिसके संपादक राजेंद्र प्रसाद थे। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। स्वामी विद्यानंद संबंधित है किससे? तो सही उत्तर है ए किसान आंदोलन से। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न। अगला प्रश्न है, बिहार की प्रथम राष्ट्रीय महाविद्यालय 1921 में स्थापित हुई थी कहाँ? तो इसका सही उत्तर है बी पटना में। अगला प्रश्न, 6 फरवरी 1921 को पटना में स्थित सॉरी स्थापित बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय का उद्घाटन किसने किया था? तो इसका सही उत्तर है बी महात्मा गांधी ने। बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन हुआ था कब? तो सही उत्तर है बी 6 फरवरी 1921 को। बिहार विद्यापीठ का उद्देश्य था प्रांत में खोली गई सभी राष्ट्रीय संस्थाओं का समायोजन तथा उनका नियंत्रण एवं निर्देशन करना। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्राचार्य के पद पर नियुक्त हुए कौन? तो सही उत्तर है सी राजेंद्र प्रसाद। बिहार विद्यापीठ के प्रथम कुलपति बने कौन? तो सही उत्तर है सी मजहरुल हक। आगे है, असहयोग आंदोलन में भागलपुर जिले में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई किसने? तो सही उत्तर है ए दीप नारायण सिंह ने। अगला प्रश्न है, मोहम्मद जुबैर ने असहयोग आंदोलन में किस जिला का नेतृत्व किया था? तो इसका सही उत्तर है सी मुंगेर। अगला प्रश्न है, बिहार में असहयोग आंदोलन के सर्वप्रमुख नेता कौन थे? तो सही उत्तर है बी राजेंद्र प्रसाद एवं हसन हसन इमाम। अगला प्रश्न है, एक सरकारी रिपोर्ट के अनुसार असहयोग आंदोलन के दौरान कहाँ स्थिति सबसे गंभीर थी? तो इसका सही उत्तर है सी तिरहुत। मुजफ्फरपुर आंदोलन केंद्र बन गया था कौन सा? तो तिरहुत। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न। अगला प्रश्न है, श्री राजेंद्र प्रसाद के भाई निम्न में से कौन है? तो इसका सही उत्तर है ए राय साहब महेंद्र प्रसाद। राय साहब महेंद्र प्रसाद ने असहयोग आंदोलन के दौरान 24 मार्च 1921 को राय साहब की उपाधि लौटा दी तथा अवैतनिक मजिस्ट्रेट के पद से भी इस्तीफा दे दिया। वे छपरा महानगरपालिका के उपाध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, बिहार के असहयोग आंदोलनकारी मौलवी मोहम्मद शफी किस जिले में संबंधित हैं? तो इसका सही उत्तर है बी मुजफ्फरपुर। अगला प्रश्न है, बिहार प्रांत को तिलक स्वराज फंड के लिए कितनी धनराशि एकत्रित करना था? तो इसका सही उत्तर है ए नौ लाख बयालीस हजार। अगला प्रश्न है, मदरलैंड नामक अखबार प्रारंभ किया किसने? तो सही उत्तर है डी मजहरुल हक। यह क्वेश्चन काफ़ी वीवीआई है, इसे आप लोग नोट कर लेंगे। डी मजहरुल हक ने 30 सितंबर 1921 को सदाकत आश्रम से मदरलैंड का प्रकाशन प्रारंभ किया था। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। बिहार ने तिलक स्वराज फंड के लिए कितनी धनराशि एकत्रित की? तो इसका सही उत्तर है सी, साढ़े सात लाख रुपया। अगला प्रश्न है, बिहार में 1921 में स्वराज सभा की स्थापना हुई कब? तो सही उत्तर है ए, गया में। अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के किस वर्ष के अधिवेशन में बिहार राज्य को अखिल भारतीय कार्यकारिणी समिति में एक स्थान दिया गया? तो इसका सही उत्तर है ए, जुलाई 1921। अगला प्रश्न है, बिहार के किस नगर में 1921 के नगर पालिका चुनाव में सभी मत असहयोगियों के पक्ष में पड़ा था? तो इसका सही उत्तर है सी, मुजफ्फरपुर। अगला प्रश्न है, अगस्त 1921 की बिहार यात्रा के दौरान गांधी जी को किस जगह के नागरिकों ने अभिनंदन पत्र प्रदान किया? तो इसका सही उत्तर है बी, बिहार शरीफ। तो आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। हमारा अगला प्रश्न है, सत्यनारायण लाल संबंधित है किससे? तो इसका सही उत्तर है ए, बक्सर से। अगला प्रश्न है, बिहार में असहयोग आंदोलन के विदेशी वस्त्र बहिष्कार कार्यक्रम पर कहाँ विशेष ध्यान दिया गया? तो इसका सही उत्तर है बी, भागलपुर। भागलपुर कपड़ों का महत्वपूर्ण केंद्र था। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स की पटना यात्रा कब हुई? तो इसका सही उत्तर है बी, 22 से 23 दिसंबर 1921। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। बिहार कौमी सेवा दल की स्थापना हुई कब? तो इसका सही उत्तर है ए, 27 नवंबर 1921 को। इसकी स्थापना बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने की। इसका सबसे प्रमुख कार्य राज्य में शांति बनाए रखना था। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। किसान समाचार के संपादक थे कौन? तो इसका सही उत्तर है डी, स्वामी विद्यानंद। यह समाचार पत्र बिहार बंधु प्रेस मुजफ्फरपुर से निकलता था। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान बापू बाबू तारापद बनर्जी पर किस नाम का इश्तिहार छापने के अभियोग में मुकदमा चलाया गया? तो इसका सही उत्तर है सी, विदेशिया। बाबू तारापद बनर्जी दरभंगा के थे। अगला प्रश्न है, बिहार में कौन सा जिला असहयोग आंदोलन के सबसे बड़ा केंद्र था? तो इसका सही उत्तर है सी, मुजफ्फरपुर। अगला प्रश्न है, बिहार में कहाँ 1922 में झंडा से संबंधित विवाद हुआ? तो सही उत्तर है बी, भागलपुर। अगला प्रश्न है, बिहार में सविनय अवज्ञा जांच समिति समिति कब आई थी? तो इसका सही उत्तर है ए, 25 अगस्त 1922। सविनय अवज्ञा जांच समिति 25 अगस्त 1922 को पटना पहुंची। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन 1922 में कहाँ हुआ? तो इसका सही उत्तर है सी, गया में। इस अधिवेशन की अध्यक्षता चिरंजन सॉरी चितरंजन दास ने किया। राजेंद्र प्रसाद स्वागतकारिणी के सचिव थे। अगला प्रश्न है, गया के कांग्रेस अधिवेशन में सबसे प्रमुख प्रश्न था क्या? तो सही उत्तर है डी, विधान परिषद में प्रवेश। अगला प्रश्न है, स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ? तो सही उत्तर है ए, एक जनवरी 1923। आगे के प्रश्न को देखते हैं, बिहार के स्वराज पार्टी की स्थापना हुई कब? तो इसका सही उत्तर है डी, फरवरी 1923 में। बिहार में स्वराज पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन बने? तो इसका सही उत्तर है बी, श्री नारायण प्रसाद। प्रोफेसर अब्दुल बारी सचिव तथा कृष्ण बल्लभ सहाय सहायक सचिव बने। अगला प्रश्न है, श्री राजेंद्र प्रसाद कहाँ के नगर पालिका के चेयरमैन 1923 में निर्वाचित हुए? तो सही उत्तर है बी, पटना। अब आइए चलते हैं आगे के प्रश्न को देखते हैं। 1923 में हुए विधानमंडल के आम चुनाव में स्वराज पार्टी ने बिहार में विधानसभा की कितने सीटों पर विजय प्राप्त की थी? तो इसका सही उत्तर है ए, आठ। अगला प्रश्न है, दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ तेईस के चुनाव में बिहार में स्वराज्य पार्टी ने विधान परिषद में कितनी सीटें प्राप्त की थी? तो सही उत्तर है ए, दस। अगला प्रश्न है, सर्च लाइट अखबार निकालना प्रारंभ किया था किसने? तो सही उत्तर है बी, सच्चिदानंद सिन्हा एवं हसन इमाम ने। सर्च लाइट का प्रकाशन 1918 से पटना में प्रारंभ हुआ। अब आइए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। तो हमारा अगला प्रश्न है, 1924 में बिहार में सांप्रदायिक दंगे हुए जिसमें सबसे अधिक प्रभावित रहा कौन? तो ए, भागलपुर जिला। अगला प्रश्न है, बिहार में हसन इमाम के निर्देशन में प्रांतीय लीग की स्थापना हुई थी कब? तो सही उत्तर है बी, 1921 में। अगला प्रश्न है, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? तो सही उत्तर है सी, पटना। अगला प्रश्न है, 1921 में गांधी जी ने पटना में उद्घाटन किया था, सॉरी क्या? तो ए और बी दोनों, अर्थात बिहार विद्यापीठ का और बिहार नेशनल कॉलेज का। अगला प्रश्न है, सदाकत आश्रम की स्थापना की थी किसने? तो सही उत्तर है बी, मजहरुल हक। अगला प्रश्न है, बिहार में किस आंदोलन के समय मुठिया प्रथा चालू की गई थी? तो इसका सही उत्तर है सी, असहयोग आंदोलन। कांग्रेस के लिए धन जुटाने हेतु इस प्रथा की शुरुआत की गई। इसके अनुसार प्रत्येक गृहस्थ सॉरी प्रतिदिन एक मुट्ठी अनाज कांग्रेस को देना था। अगला प्रश्न है, बिहार के गवर्नर लॉर्ड सिन्हा ने गवर्नर पद से इस्तीफा किस आंदोलन के दौरान दिया था? तो इसका सही उत्तर है बी, असहयोग आंदोलन। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली बार अगली बार नए चैप्टर के साथ जो रचनात्मक चरण है और बिहार। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें।